हेलो फ्रेंड्स, आपने अक्सर देखा होगा कि चेहरे को खूबसूरत बनाने के लिए हम बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारी चीज़ों को अपने फेस पैक के अंदर भी मिलाते हैं। चलिए आज जानते हैं एक ऐसे ऑयल के बारे में, यानी कि तेल के बारे में, जो हमारे सौंदर्य को निखारने के लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार है। आज मैं अपने इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ बादाम के तेल के कुछ सौंदर्य से रिलेटेड चीज़ों के बारे में विस्तार से। टिप नंबर 1, अगर आपकी त्वचा और चेहरा बहुत ज़्यादा रूखा और बेजान हो गया है तो आप बादाम के तेल से अपनी बॉडी पर और चेहरे पर मसाज कर सकते हैं। ऐसा करने से चेहरे में चमक आती है और रूखापन भी दूर हो जाता है। टिप नंबर 2, अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा मुहासे हैं तब भी आप रोज़ाना रात को सोते समय अपने चेहरे पर बादाम के तेल से मसाज करिए। ये मुहासों को ठीक करने में भी काफ़ी ज़्यादा मददगार है। टिप नंबर 3, बादाम के तेल के अंदर कई ऐसे तत्व होते हैं जो समय से पहले हमें बूढ़ा नहीं होने देते हैं और लंबे समय तक जवान रखने में भी हमें काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं। इसीलिए रोज़ाना रात को सोने से पहले अपने चेहरे और बॉडी पर आप बादाम के तेल से मसाज करिए। ये चेहरे के अंदर ग्लो को तो बरकरार रखता ही है, बल्कि एजिंग के साइंस को भी काफ़ी हद तक ढक कर रखता है। टिप नंबर 4, अगर आप अपने कॉम्प्लेक्शन यानी कि अपने रंग से संतुष्ट नहीं हैं तो रोज़ाना बादाम के तेल से मसाज करिए। आप चाहें तो आप फेस पैक के अंदर भी बादाम का तेल मिला सकते हैं। ये चेहरे के और बॉडी के कॉम्प्लेक्शन को फेयर बनाने में काफ़ी ज़्यादा मददगार है। टिप नंबर 5, अगर आपकी त्वचा पे बहुत ज़्यादा खुजली या फिर सूजन की समस्या है तब भी आप बादाम के तेल से अपनी त्वचा पर या फिर प्रॉब्लम एरिया पर मसाज कर सकते हैं। ये खुजली और सूजन दोनों को ही ठीक करने में काफ़ी अच्छा माना जाता है। सो दोस्तों, ये है कुछ फ़ायदे बादाम के तेल के। अगर आपको इन सारी समस्याओं में से कोई भी एक समस्या है तो आप बादाम के तेल का इस्तेमाल कर सकती हैं। मेरी beauty से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।